Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज का टॉपिक है प्रायिकता, प्रोबेबिलिटी प्रायिकता क्लास ट्वेल्थ का आज स्टार्ट कर रहे हैं। प्रोबेबिलिटी, ओके, या इसे कह लीजिए आप प्रायिकता क्लास ट्वेल्थ। तो देखिए प्रायिकता क्लास ट्वेल्थ प्रोबेबिलिटी में कई सारे टॉपिक्स हैं जिनको वन बाय वन करके हम करते जा रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ओल्ड क्लासेस की प्रोबेबिलिटी से कि प्रोबेबिलिटी हुआ क्या करती है। ओके, देखिए आपके पास कोई प्रयोग हुआ करता है, ओके, कोई प्रयोग होता है, एक ऐसा काम जिसके आपको रिजल्ट पता ना हो उसको बोलते हैं प्रयोग। ओके, आपने जैसे कोई मान लिया, कोई आपने प्रयोग मतलब पासे का फेंकना, तो पासे का फेंकना क्या है, एक प्रकार का प्रयोग है। और पासे को फेंकने के बाद जो आउटकम निकलते हैं one two three four five six, okay, इस आउटकम को मतलब ये जो पूरे के पूरे जो इसके जो जो आ सकता है पासे को फेंकने पर, ओके, इस समूह को <clears throat> इस सेट को क्या बोलते हैं, इस सेट को बोलते हैं प्रतिदर्श समष्टि। ओके, प्रतिदर्श समष्टि, ठीक है ना। तो पासे को फेंकने पर प्रतिदर्श समष्टि कितनी बनी, ये इस तरीके का सेट बना। तो आप कहोगे कुल अवयवों की संख्या एन एस बराबर कितना, छः, ये हो गया एक तरीके का। ओके, अब जैसे मान लीजिए एग्जाम के लिए आपने प्रयोग क्या किया, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को दिया, ओके, कॉम्पिटिटिव एग्जाम को देना, तो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को देने के दो प्रयोग हो सकते हैं, दो आउटकम हो सकते हैं सैंपल स्पेस में, या तो आप पास हो जाएँगे या तो आप फेल कर जाएँगे। ओके, या तो पास है <coughs> या तो फेल है। तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप मान लीजिए कि कोई आप सिक्का फेलते हैं, फेंकते हैं, तो प्रयोग क्या है, प्रयोग है सिक्के की उछाल। कितने सिक्के की, एक सिक्के की उछाल। ओके, एक सिक्के की उछाल। तो एक सिक्के को उछालने पर आपके पास में क्या-क्या हो सकता है, एक सिक्के को उछालने पर या तो आपके पास में हेड आ सकता है या तो आपके पास टेल आ सकता है। तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस आपके पास क्या बन सकता है, या तो हेड बन सकता है या तो टेल बन सकता है। तो total number of sample space कितना होगा, टू। तो मतलब एनएस का मतलब क्या है, कुल परिणामों की संख्या। एनएस का मतलब है कुल परिणामों की संख्या। ये है आपके पास एनएस मतलब कुल परिणामों की संख्या, ठीक है। अब मान लीजिए कि कुल परिणाम आपके पास में एनएस तो है, ये आपने देख लिया है। अब दिए गई कुल परिणामों में <clears throat> थोड़ा सा और समझना अच्छे से, जैसे मान लो ये पासा था, तो पासे में One, two, three, four, five, six, ये सबकी सब क्या होती हैं? घटनाएँ होती हैं। ओके, इन सबको क्या बोलते हैं? घटना बोलते हैं। तो ये सबकी सब क्या है? घटना। तो एक एलिमेंट या एक से ज़्यादा अवयव, एक या एक से ज़्यादा अवयव का घटित होना जो होता है घटना कहलाता है। ओके, तो घटना में एक अवयव या एक से ज़्यादा अवयव हो सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल आपने कहा अंक एक का आना, अंक एक का आना, तो ये भी क्या है? ये एक घटना है। ओके, अंक एक का आना क्या होता है? घटना होता है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी आप कितने तरीके से देंगे? तो इसकी प्रोबेबिलिटी आप देंगे एक आने के केसेस हैं एक, तो इसका प्रोबेबिलिटी एक अंक का आना बराबर एक आने के संगत केसेस हैं एक, और कुल केसेस कितने हैं? छः, तो प्रोबेबिलिटी कितनी बन गई? वन बाई सिक्स। तो फाइनली हम प्रोबेबिलिटी के घटना के निशान पर आ रहे हैं। तो घटना को किससे शो किया जाता है? घटना को ए से शो किया जाता है। घटना को ए से शो किया जाता है। कोई घटना है ए से शो किया जाता है, और घटना ए के संगत केस क्या होते हैं? ए। इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। एन ए मतलब किसी दी गई घटना के पक्ष के पक्ष के बिंदु, किसी दी गई घटना के पक्ष के बिंदु, ओके, <clears throat> पक्ष के बिंदु। और एन एस का मतलब क्या होता है? दिए गए प्रयोग के टोटल बिंदु, दिए गए प्रयोग के कुल बिंदु। ओके, यस। तो देखिए किसी घटना की प्रायिकता क्या होगी? P A equal to N A upon N S. ये प्रायिकता का सबसे छोटा फार्मूला, सबसे basic formula, P A equal to N A upon S N S. किसी घटना की प्रायिकता बराबर है ना एन ए मतलब कि घटना के पक्ष के बिंदु, घटना के पक्ष के बिंदु अपॉन कुल बिंदु, घटना के कुल बिंदु। तो भैया ये होती है इसकी प्रायिकता, ठीक है ना। घटना के पक्ष के बिंदु बटे घटना के कुल बिंदु, ये इसकी प्रायिकता हुआ करती है। अब आइए देखते हैं प्रायिकता को कुछ हाई लेवल पे देखेंगे, <clears throat> थोड़ी से हाई लेवल पे प्रायिकता को देखेंगे, कुछ और फॉर्मूले देखेंगे। नंबर वन, किसी घटना के होने और किसी घटना के ना होने की प्रायिकता हमेशा कितनी होती है? वन होती है। इसको नोट कर लीजिए कि किसी घटना के होने और उस घटना के ना होने की प्रायिकता हमेशा क्या होती है? वन होती है। तो इससे क्या फॉर्मूला बनेगा? इससे फॉर्मूला बनेगा कि किसी घटना का ना होना इक्वल टू वन माइनस उस घटना का होना। ओके, इसे हम क्या लिखते हैं? P not A, not A मतलब ए का ना होना इक्वल टू वन माइनस उस घटना का होना। <clears throat> एग्जाम्पल, यदि आप कहोगे प्रोबेबिलिटी टेल, टेल यानी पट का आना बराबर वन माइनस चित्त का आना, ओके। हेड को चित्त बोलते हैं, हेड को हिंदी में चित्त बोलेंगे और टेल को पट्ट बोलेंगे, ओके। चित्त पट्ट आपने सुना होगा, तो ये हेड टेल चलता है ये। तो जल्द देख लीजिए आप, यदि प्रोबेबिलिटी टेल, टेल की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है वन बाई टू, और वन बाई टू कब आएगी, जब वन में से वन बाई टू माइनस होगा, ओके। <coughs> यस, एनीवे ये तो हो गई भाई हेड टेल की बात हो गई, प्रोबेबिलिटी के सारे ओपन फॉर्मूले जितने भी सिंपल टाइप के होते हैं इनकी बात हो गई। अब देखिए, अब प्रोबेबिलिटी देखिए सेट के रूप में प्रोबेबिलिटी देख लीजिए। मान लीजिए आपके पास कुछ घटनाएँ हैं, ए है और बी है, ये घटना ए है और ये घटना बी है, और इसके अंदर जो है, इसके अंदर जो है ये ए इंटरसेक्शन बी है। तो आपको पता होना चाहिए प्रोबेबिलिटी का फार्मूला। सबसे पहले सेट थ्योरी का फार्मूला देखिए, आप जानते हैं कि number of element in A union B, A union B मतलब यूनियन मतलब संघ, ये सेट ए है, ये सेट बी है, तो ए और बी में अवयवों की संख्या कितनी होती है, N A plus N B minus का एन ए इंटरसेक्शन बी। तो क्या जानते हैं अपन, अपन लोग को निकालना है क्या, probability A union B. Probability A union B का फॉर्मूला हो जाएगा number of element in A union B upon total number of element. तो कितना हो जाएगा, एन एस का डिवाइड कर दीजिए, तो ये भी हो गया N A upon N S plus N B upon N S, और इधर पे कितना आ जाएगा minus N A intersection B upon N S, ठीक है। तो इसको हॉल कर देंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा P A union B equal to P A plus P B और minus P A intersection B, okay, minus P A intersection B. तो ये हो गया अपने पास में, हम्म यस। तो इसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी का यूनियन। अब इसमें एक विशेष केस आता है कि जिसमें ए के घटित होने पर बी के कोई बिंदु कॉमन ना हो, है ना, जिसमें ए के ए और बी के कोई भी बिंदु कॉमन ना हो, ऐसी घटना जिसमें ए और बी के कोई भी बिंदु कॉमन ना हो, मतलब दूर दूर रहेंगे, तो ये सेट और ये सेट इस तरीके से रहेंगे। तो इस प्रकार की घटना है जिसमें ए और बी में कुछ कॉमन ना हो। मान लो ये घटना ए है, ये घटना बी है। ए घटना है तुम्हारे बर्थडे का होना और बी घटना है किसी एग्ज़ाम का होना। तो तुम्हारे बर्थडे के होने से एग्ज़ाम का मतलब नहीं है या इंडिया के जीतने का मतलब नहीं है। तो ऐसी घटनाएँ जिनमें कुछ कंपोजिशन ना हो, जिनमें कुछ ज्वाइंट ना हो, तो मतलब A intersection B equal to कितना है, फाई, नल सेट, रिक्त समुच्चय है। <coughs> तो ऐसी घटनाओं को जिसमें ए और बी में कुछ कॉमन ना हो, ऐसी घटनाओं को बोलते हैं परस्पर अपवर्जी घटनाएँ।
परस्पर अपवर्जी घटनाएँ। मतलब ए घटेगी तो बी नहीं होगी और बी घटेगी तो मतलब एक तरीके से कुछ कॉमन नहीं है, बस सीधी बात यह है कि दोनों घटनाओं में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है तो ऐसी घटनाओं को आप क्या बोलते हैं? परस्पर अपवर्जी घटनाएँ, ठीक है ना? जैसे एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए कि जैसे पासे को फेंका आपने तो पासे को फेंकने पर टोटल सैंपल स्पेस क्या बन गया अपने पास? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ओके, अब इस सैंपल स्पेस में, इस प्रयोग में आपने दो घटनाएँ डिजाइन करी हैं। नंबर वन है ए ए वन ले लीजिए। ए वन मतलब सम अंक आना। तो सम अंक आने के लिए देखिए क्या बनेगी, दो, चार और छः। और यदि ए टू दूसरी घटना डिजाइन की जाए जिसका नाम है विषम अंक आना, तो विषम अंक आने के लिए जो घटना बनेगी वो क्या बनेगी, एक, तीन और पाँच, एक, तीन और पाँच। ध्यान से देखिए दोनों घटनाओं में ए वन और ए टू में कुछ भी कॉमन नहीं है, दोनों की ज़िंदगी अलग अलग है। देखिए ए ए वन जो है ये मान लीजिए यहाँ आ रहा है दो, यहाँ चार और यहाँ छः <clears throat> और ए टू कितना आ रहा है, ए टू आ रहा है एक, तीन और पाँच। तो ए टू ये अपने पास इवेंट है एक, तीन और पाँच। तो ध्यान से देख लीजिए इनमें यदि मैं कहूँ कि A one intersection A two क्या कोई एलिमेंट है, बिल्कुल नहीं है, तो एलिमेंट कितना है, फाइव है। तो इस समय इसकी कुल प्रायिकता क्या हो जाएगी, ए यूनियन बी की, ए यूनियन बी तो नहीं है यहाँ पे, ए वन ए टू है, तो P A one union A two equal to कितना हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा P A one plus P A two, मतलब ए वन की प्रायिकता प्लस ए टू की प्रायिकता, दैट इज इक्वल टू एक दो तीन, फेवरेबल बिंदु तीन, कुल बिंदु छः <clears throat> प्लस संगत बिंदु तीन और कुल बिंदु छः, तो एक बटे दो प्लस एक बटे दो, कुल प्रायिकता क्या हो गई, एक की। ओके <clears throat> और याद रखिएगा कि ऐसी कोई भी घटना जिसकी कुल प्रायिकता एक आती है उस घटना को बोलते हैं श्योर इवेंट। क्या बोलते हैं इंग्लिश में, श्योर इवेंट। श्योर मतलब जो होनी होनी है, श्योर इवेंट। श्योर को हिंदी मुझे पता नहीं, किसी को पता हो तो बता दीजिएगा। ऐसी घटना जो होनी होनी है, मेरे ख्याल से संभव घटना बोलते होंगे। ओके, संभव घटना। और जिस घटना की प्रायिकता जीरो होती है उसको बोलते हैं असंभव घटना। जिस प्रायिक, जिसकी प्रायिकता जीरो होती है उसको क्या बोलते हैं, असंभव घटना। जैसे कोई कह दिया कि पासे की एक फेंकने पर सात आ जाए, क्या आ जाए, सात आ जाए, तो प्रोबेबिलिटी सात होने की प्रायिकता बराबर सात होने के संभव केस अपॉन टोटल केस। तो सात होने के केसेस कितने हैं, जीरो, और टोटल केसेस कितने हैं, छः, तो प्रायिकता कितनी हो गई अपने पास में भाई साहब, जीरो हो गई। तो ऐसी प्रायिकता को बोलते, ऐसी घटना को जिसमें कोई प्रायिकता जीरो आती है उसको बोलते हैं अपन असंभव घटना। <clears throat> असंभव घटना। तो आपने देख ली परस्पर अपवर्जी घटनाएँ क्या होती हैं। तो परस्पर अपवर्जी घटनाएँ जिसमें कुछ पार्ट कॉमन नहीं हुआ करता है, तो ऐसी घटनाओं को हम क्या बोला करते हैं, परस्पर अपवर्जी घटना। और याद रखिएगा परस्पर अपवर्जी घटनाओं में ये वाला सूत्र लगेगा, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन हमारे परीक्षा बोध में दिए गए हैं। तो ये देखिए भाई, दो प्रकार के दो पासे एक साथ उछाले जाते हैं तो योगफल आठ आने की प्रायिकता आपको ज्ञात करना है। ये आपके पास दो पासे एक साथ उछाले गए हैं, आपको बताना है कि योगफल आठ के आने की प्रायिकता क्या होगी। पहला क्वेश्चन तो ये करिए, फिर इसके बाद बिल्कुल अगला क्वेश्चन सेम टू सेम यही वाला है। इसी के बाद ये भाई योगफल सात हो गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर इसके बाद कह रहा है दोनों के ऊपर सम अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो चलिए जल्दी से चार क्वेश्चन है और चार क्वेश्चन इसको करके दिखाइए, आपके सामने स्क्रीन पर है। एक बार थोड़ा सा नॉलेज लग जाएगा आपको, स्टार्ट हो जाएगी आपकी गाड़ी का इंजन जो है स्टार्टिंग पकड़ लेगा। चलिए करिए जल्दी से। चलिए देखिए पहले वाले की बात करें, कह रहा दो एक साथ पासे एक साथ उछाले जाते हैं। भाई दो पासे एक साथ उछालोगे तो दो पासे के एक साथ उछालने के लिए मैं बता देता हूँ आपको पासे का नियम। ओके देखिए पासे का जो नियम होता है, पासे के नियम के लिए लिख लीजिए। <clears throat> अगर आपके पास पासों की संख्या एन है, ओके, तो एन पासों के लिए सैंपल स्पेस, एन पासों के लिए, ओके, एन पासों के लिए कुल परिणामों की संख्या क्या है भाई साहब? कुल परिणाम लिख लीजिए शॉर्ट ट्रिक बना करके। एन पासों के लिए कुल परिणामों की संख्या होती है सिक्स की पावर एन, ओके, और एन पासों की जगह अगर आपके पास में कितने आ जाएं, एन सिक्के आ जाएं, ओके, एन सिक्के आ जाएं तो कुल परिणाम कितना होगा? तो यहाँ पे कुल परिणाम हो जाएगा टू की पावर एन। तो फिलहाल यहाँ पर दो पासे हैं तो सिक्स की पावर टू हो जाएगा, ओके, तो सिक्स की पावर टू होने से टोटल कितने परिणाम हो गए, छत्तीस, ओके, थर्टी सिक्स तो हो ही गए हैं। अब इसके बाद क्या कह रहा है कि योगफल आठ आने की प्रायिकता, तो आठ आने के केसेस कितने होंगे, दो छः छः दो पाँच तीन तीन पाँच और चार चार, तो टोटल केसेस छत्तीस हैं, बट हमारी घटना के संगत कितने केस हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो प्रायिकता कितनी हो गई, पाँच बटे छत्तीस। यदि कह दिया होता क्वेश्चन में कि कुल परिणामों की संख्या ज्ञात कीजिए कि आठ ना आए, तो आप भैया पूरा गिनते मत रहना कि एक आए, दो आए, तीन आए, चार आए, पाँच आए, छः आए, सात आए, आठ आए, नौ आए, दस आए, बारह आए, और बारह में मतलब भाई क्यों, जो कि दो पासे फेंकोगे तो अधिकतम योग कितना आएगा, छः और छः बारह। तो अगर आपको क्वेश्चन आ जाता कि प्रायोगिकता ज्ञात कीजिए आठ ना आए, <clears throat> तो भाई बहुत ही सिंपल है, प्रायिकता ना आठ ना आए इक्वल टू वन माइनस आठ आए, तो वन माइनस पाँच बटे छत्तीस, तो छत्तीस में से पाँच गए कितने केस हो गए, इकतीस बटे छत्तीस, ये हो गई आठ ना आने की। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ भाई समझ में आ गया, बोले एक बार यस बोल दो, समझ में आ गया तो
Yes sir.
चलो ओके। अगला देखिए केस क्या है, कह रहा दो पास एक साथ उछाले जाते हैं, ऊपरी फलक पर नौ आने की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। ओके ऊपरी फलक पर क्या आना चाहिए, नौ आना चाहिए। तो नौ आने के केसेस देख लीजिए भाई, नौ आने के केसेस क्या क्या होंगे, चार होगा, पाँच होगा, तीन होगा, छः होगा, ओके पाँच होगा, छः होगा। ऊपर तो कितना निकाला था भाई साहब हम लोगों ने, आठ निकाला था। चलिए तो चार पाँच तीन छः है ना? फिर पाँच चार, फिर छः तीन, और कौन सा होता है भाई? चार और पाँच तीन हो गया, तीन के बाद चार हो गया, <clears throat> अब हो गए, सारे हो गए। तो आंसर कितना हो गया इसका बेटा? चार बटे छत्तीस। इसका आंसर कितना हो जाएगा? चार बटे छत्तीस। ओके, यानी कि एक बटे नौ। अगला क्वेश्चन है, दो पास एक पाँच उछाले जाते हैं, ऊपरी फलक पर सात आने की प्रायिकता। तो भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सात आने की बात कहाँ शुरू होगी? दो से। तो पहला दो आएगा, नहीं एक से शुरू हो जाएगी, एक और छः भी सात देता है। ओके, तो टोटल कितने केसेस बन जाएँगे? मेरे ख्याल से इसमें छः केसेस बन जाएँगे। ओके, तो देखिए एक और छः देता है, फिर दो और पाँच देता है, फिर तीन और चार देता है। पलटी मारने पर देखो इसके बाद क्या आ जाएगा, चार और तीन आ जाएगा, और फिर क्या आ जाएगा, पाँच और दो आ जाएगा, और छः और एक आ जाएगा। तो टोटल प्रायिकता इसकी कितनी हो जाएगी? प्रायिकता इसकी हो जाएगी सात बटे, नहीं नहीं छः बटे छत्तीस, क्योंकि छः केस निकले हैं ना, तो छः बटे छत्तीस मतलब एक बटे छः। तो लिख देता हूँ भाई यहाँ पे प्रायिकता, प्रायिकता यहाँ पे कितनी होगी, छः बटे छत्तीस, दैट इज इक्वल टू एक बटे छः। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, दो पासों को चार बार फेंकने पर दोनों में समान अंक। ओ भाई देखो कितने पासे फेंका गया है, दो पासे हैं, और कितने बार फेंका गया है, चार बार फेंका गया है, दोनों में समान अंक ज्ञात करने प्रायिकता ज्ञात कीजिए। देखिए ये जो है दो पासों को चार बार फेंका गया है, तो दोनों में समान अंक ज्ञात करने की प्रायिकता ज्ञात करना है अपन को, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, अगर ये दो पासों को चार बार की बात की जा रही है, हेलो हेलो, तो देखिए यहाँ पर दो पासों को चार बार फेंकने की बात की जा रही है, तो अगर दो पासों को आप चार बार फेंकोगे तो ये क्वेश्चन बहुत हाई लेवल का चला जाएगा, बर्नौली ट्रायल में चला जाएगा, और बर्नौली ट्रायल जो है आपके सिलेबस में नहीं है, तो ये क्वेश्चन ऐसा नहीं, एक्चुअली यहाँ पर दो पासे को एक बार ही फेंकना है। ओके, तो दो पासों को एक बार फेंकने पर समान अंक होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो समान अंक क्या क्या हो सकते हैं? देखिए दो पासों को अगर आप एक बार फेंकते हैं तो आपको समान अंक बताना है, ठीक है ना। तो चलिए दो पासे आपने फेंक दिए हैं, तो ये क्वेश्चन नंबर चार कर रहे हैं हम। ओके, तो दो पासों को आपने यदि एक बार फेंक दिया है तो टोटल आउटकम आपके पास कितने आ जाएँगे? टोटल आउटकम आपके पास वन कॉमा वन से शुरू होकर के छः कॉमा छः पे ख़त्म हो जाते हैं, मतलब total outcome N S equal to कितना हो गया, थर्टी सिक्स। ओके, जिसमें कह रहा है कि दोनों पासों पे सेम कलर आना चाहिए, तो ए कितना, नहीं सेम कलर नहीं, सेम अंक आने चाहिए। तो क्या क्या बनेंगे, एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, चार कॉमा चार, पाँच कॉमा पाँच और छः कॉमा छः। भाई ये परिस्थितियाँ आपकी बन सकती हैं समान अंक आने की। ओके, तो आपके पास में एन ए संभावित घटनाओं के बिंदु कितने हो चुके हैं आपके, जो फेवरेबल है, जो आपकी वांछित घटना है उसके बिंदु कितने हो गए, छः, और कुल बिंदु कितना है, छत्तीस है। तो आपके पास जो प्रायिकता बनेगी पी दोनों में समान अंक आने की बराबर छः बटे छत्तीस। ओके, अगर यही कह लीजिए कि अगर बताइए समान अंक ना आए, अलग अलग आए, तो भाई साहब अलग अलग ढूंढते मत रहना, सीधे वन में से छः बाई छत्तीस को माइनस कर देना, तो आंसर छत्तीस में से छः गए तो कितना आ गया, तीस बटे छत्तीस, जिसको सॉल्व करके आप छः से काट दो तो छः पंचे तीस और छः छः छत्तीस, तो मतलब कितना हो गया, पाँच बटे छः भी प्रायिकता हो जाएगी। तो क्वेश्चन को सुधार लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन में सुधार लीजिए, क्वेश्चन में सुधार कर लीजिए। यहाँ पे दो पासों को चार बार नहीं फेंकना भाई, एक बार ही फेंकना है, क्योंकि अगर चार बार फेंक दोगे तो ये क्वेश्चन बन जाएगा बच्चों बर्नौली ट्रायल का, ठीक है ना। और बर्नौली ट्रायल सादा आप लोगों ने अभी तक पढ़ा नहीं होगा, है ना। बर्नौली ट्रायल का एक क्वेश्चन हो जाएगा, तो फिर ये दूसरे तरीके से होगा। तो ये जेई के सिलेबस में है बर्नौली ट्रायल, अभी तो अपने एमपी बोर्ड से हट गया है, तो बाद में मैं आपको कभी ज़रूरत पड़ने पर पढ़ा दूँगा, अभी तो पढ़ाने का कोई मतलब नहीं निकलता है। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन के लिए पहले मैं आपको पढ़ाता हूँ क्या, पहले मैं आपको पढ़ाता हूँ डिपेंडेंट घटनाएँ, यानी कि परतंत्र घटनाएँ आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक ना। और <clears throat> डिपेंडेंट इवेंट का मैं आपको कंसेप्ट पढ़ा देता हूँ, डिपेंडेंट घटनाएँ। चलिए तो टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है परतंत्र घटनाएँ, ठीक है ना। परतंत्र घटनाएँ, परतंत्र घटनाएँ क्या होती हैं, देखिए परतंत्र घटनाएँ क्या हुआ करती हैं। जैसे मान लीजिए कि एक घटना जो है दूसरी घटना के ऊपर निर्भर करती है। अभी तक आपने ऐसी घटनाएँ देखी थी, दो घटनाओं की बात हुई तो दो घटनाओं में ऐसी घटनाएँ देखी कि एक घटना दूसरी घटना पे डिपेंड नहीं करती है। ओके, जैसे एक घटना है वो दूसरी घटना में डिपेंड नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक घटना में मान लूँ क्या साहब, भाई साहब आपका बर्थडे है, ओके, आपका बर्थडे, हाँ, और दूसरी घटना में यदि मान लूँ कि इंडिया का मैच जीतना, इंडिया का, इंडिया का मैच जीतना, मैच जीतना, तो मैं बोलूँगा क्या ए बी पर डिपेंड कर रही है? क्या आपके बर्थडे से इंडिया के मैच जीतने का कोई चांसेस है? बिल्कुल नहीं। मतलब ए और बी क्या है, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, और ए और बी और ए भी एक दूसरे से क्या है, इंडिपेंडेंट है। मतलब ना ए को बी से कोई मतलब है और ना बी को ए से कोई मतलब है। तो ऐसी घटनाएँ जिनके होने से कोई दूसरी घटना पर प्रभाव नहीं पड़ता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं इंडिपेंडेंट इवेंट। ऐसी घटनाएँ जिसके होने से दूसरी घटनाओं पर प्रभाव नहीं पड़ता है उनको हम क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंट इवेंट। चलिए अब दूसरी ओर देखिए, <clears throat> एक और इवेंट आप देखिए किस तरीके की हो सकती है। <clears throat> जैसे मान लीजिए कि आपने कोई आपके पास में बैग है, कोई आपके पास में बैग है और इस बैग में कुछ गेंदें डाली हुई हैं, ओके, इस बैग में आपने कुछ गेंदें डाल रखी, मान लीजिए सात गेंदें आपने डाल रखी हैं, तो सात गेंदों में आपने पहली गेंद निकाली, ओके, सात गेंदों में आपने पहली गेंद निकाली, तो सात गेंदों में आपने पहली गेंद निकाली है, तो पहली गेंद में मान लीजिए यहाँ पर कितनी है, तीन लाल गेंदें हैं, तीन लाल गेंदें हैं, थ्री बॉल्स क्या है, रेड है, <clears throat> थ्री बॉल्स रेड है, <clears throat> तो three red plus four black, Equal to total seven है। अब देखिए आप क्या कर रहे हैं, अब आप रेड बॉल निकाल रहे हैं तो आपने पहली रेड बॉल निकालनी, प्रोबेबिलिटी ऑफ़ रेड वन। तो पहली रेड बॉल देखिए टोटल कितनी है अपने पास, तीन रेड है तो three C one. Out of total balls कितनी है अपने पास में, टोटल बॉल सेवन है तो सेवन सी वन। तो प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई, three C one, three upon seven, okay, three C one upon seven C one equal to three by seven, ये प्रोबेबिलिटी आ गई। तो एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि मैं डिपेंडेंट इवेंट के बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ, ओके। तो देखिए यहाँ पर आपके पास में देखिए ये आपके पास में एक बॉक्स रखा हुआ है, इसमें आपके पास में तीन रेड बॉल हैं और कैसी हैं और चार ब्लैक बॉल हैं। तो तीन रेड बॉल हैं और चार ब्लैक बॉल हैं। ये मान लीजिए ये तीन रेड हैं और ये चार ब्लैक हैं। रेड को भाई रेड से बना देता हूँ मैं, ये देखिए ये रेड है, ये रेड है और ये रेड है, ओके। अब आप देखिए तीन रेड बॉल है, चार ब्लैक बॉल है, तो टोटल कितनी हो गई, सेवन। अब आपने पहली रेड बॉल निकाली है तो पहली रेड बॉल की प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी, पहली रेड बॉल की प्रोबेबिलिटी भाई नीचे तो टोटल आते हैं, तो टोटल सात में से कितनी खींचनी है, एक गेंद खींचनी है, तो नीचे आएगा सेवन सी वन, और ऊपर कितनी खींचनी है, तीन में से एक गेंद खींचनी है, तो ऊपर कितना हो गया थ्री सी वन, तो प्रोबेबिलिटी कितनी बन गई बच्चों, थ्री अपॉन सेवन। चलिए एक केस तो हो चुका है। अब मान लो भाई साहब पहली गेंद खींच ली आपने और गेंद वापस आपने नहीं डाली, ओके, गेंद वापस आपने नहीं डाली मतलब गेंद अपने जेब में डाल दी है, तो इसको बोलते हैं इस बात को बिना प्रतिस्थापन के, ओके, बिना प्रतिस्थापन के मतलब आपने गेंद को वापस जो है नहीं डाला है, बिना प्रतिस्थापन के आपने अगला काम शुरू कर दिया। तो टॉपिक बनाएँगे क्या, बिना प्रतिस्थापन के, <clears throat> थापन के। एक बात तो हो गई बिना प्रतिस्थापन के आप अगली गेंद निकालने जा रहे हो, और दूसरा क्या चीज, दूसरी क्या चांस है, प्रतिस्थापन के साथ, प्रतिस्थापन के साथ, ओके। दोनों में देखिए मजा आने वाला है, समझ में आ जाएगा कंसेप्ट यहाँ पे, बिना प्रतिस्थापन के और प्रतिस्थापन के साथ। अगर मान लीजिए आपने प्रतिस्थापन नहीं करा, मतलब गेंद अपने जेब में डाल ली है, तो अब टोटल गेंदें कितनी बची हैं, अगली गेंद आप निकाल रहे हैं, <clears throat> अगली गेंद आप निकाल रहे हैं, मतलब आपने पहली गेंद खींच ली है, रेड वन आपके जेब में डली हुई है, और रेड वन के खींचने के ऊपर आप क्या निकाल रहे हैं, red two, okay. Red one आप निकाल चुके हैं और उसके बाद आप क्या निकाल रहे हैं, रेड टू निकाल रहे हैं। तो देखिए प्रायिकता क्या होगी, <clears throat> क्योंकि रेड वन आप निकाल चुके हैं <clears throat> और रेड टू आपको निकालना है, तो प्रायिकता क्या होगी, अब देखिए रेड टू बॉल निकालने की, जबकि आप रेड वन खींच चुके हैं, तो टोटल आपके पास कितनी बॉल बची हुई है, अब आपके पास टोटल बची है छः, तो सिक्स सी वन, क्योंकि आपको छः में से निकालना है, ओके। और देखिए यहाँ पे सिक्स सी वन है और <clears throat> सिक्स छः में से एक गेंद निकालनी है, और रेड कितनी बची है, दो बची हैं, क्योंकि एक तो रेड आपके जेब में चली गई ना, तो टू सी वन, तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई है, टू अपॉन सिक्स, ओके। तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, टू अपॉन सिक्स बोले तो वन बाई थ्री। तो ये देखिए यहाँ पे प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री हो गई है। और यदि आप प्रतिस्थापन कर दें, मतलब गेंद को वापस डाल दें, तो अब आप रेड वन खींचने के बाद आप रेड टू निकाल रहे हैं, ओके? रेड वन खींचने के बाद आप रेड टू निकाल रहे हैं, रेड वन निकल चुकी है, उसके बाद में आप क्या निकाल रहे हैं? रेड टू निकाल रहे हैं। तो क्या प्रोबेबिलिटी बनेगी देखिए दूसरी बॉल निकालने की। <clears throat> यहाँ पे अभी मैं कहूँगा आप इसको रेड वन को अपॉन में मत लाओ, नहीं कंफ्यूज हो जाओगे। आप ये समझ के रखो केवल हम रेड टू निकाल रहे हैं तो, और खींच चुके क्या कर चुके वो सब अपने मन में रखो, नहीं बेवजह का प्रॉब्लम बन जाएगी। चलिए तो देखिए क्या करा मैंने, बिना प्रतिस्थापन के लाल गेंद निकालने की प्रायिकता कौन सी, दूसरी लाल गेंद है ना, और प्रतिस्थापन के साथ दूसरी लाल गेंद निकालने की प्रायिकता। देखिए आपने प्रतिस्थापन कर दिया मतलब गेंद वापस डाल दी है। अब आपके पास टोटल कितनी गेंद हो चुकी है, सात गेंद, तो अगेन फिर से कितनी, सेवन सी वन, और ऊपर कितनी है, थ्री सी वन, मतलब प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई, थ्री अपॉन सेवन। देखिए क्या मजे की बात है, मजे की बात यह है कि प्रतिस्थापन वाले केस में प्रायिकता बदल नहीं रही है, मगर बिना प्रतिस्थापन वाले केस में प्रायिकता बदल रही है। ओके, तो ये घटनाएँ एक दूसरे को प्रभावित कर रही हैं। क्या कर रही हैं ये घटना, एक दूसरे को प्रभावित कर रही हैं। तो ऐसी घटना जिसमें पुराने किए गए कर्मों का असर नए कर्मों पर पड़ता है, ऐसी घटना को बोलते हैं प्रतिबंधी प्रायिकता। क्या बोलते हैं, डिपेंडेंट इवेंट। ओके, ऐसी घटना को बोलते हैं डिपेंडेंट इवेंट, मतलब ऐसी घटना जो एक दूसरे पर निर्भर करती है उसको हम बोलते हैं क्या, डिपेंडेंट इवेंट। क्या मुकुल प्रतिबंधी बोलते हैं ना बेटा हिंदी में?
नहीं पता सर।
हाँ
नहीं पता सर।
नहीं पता? अरे बुक में देखो यार, प्रतिबंधी प्रायिकता बोल, स्वतंत्र घटना, परतंत्र घटना बोलते हैं। हाँ ठीक है, डिपेंडेंट इवेंट, प्रतिबंधी नहीं बोलते हैं, परतंत्र घटना बोलते हैं, देख लेना अभी, है ना, परतंत्र घटना बोलते हैं। यस, चलिए परतंत्र घटना आएगा भी, देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसी घटनाओं को जिसमें एक का होना दूसरे को प्रभावित करता है और प्रायिकता बदल जाती है, तो उसको अपन बोलते हैं परतंत्र घटना। हेलो, तो ऐसी घटना को बोलते हैं परतंत्र घटना। तो भाई एक बार फिर से काम की बात क्या सीखी हमने कि अगर घटना का घटना का पुराना रिजल्ट जो है नई वाली घटना को प्रभावित करता है, तो ऐसी घटनाओं को अपन क्या बोलते हैं, ऐसी घटनाओं को अपन बोलते हैं डिपेंडेंट। डिपेंडेंट यानी क्या बताया था हिंदी में भाई, हिंदी में भूल जाता है बार बार, परतंत्र घटना, ठीक है ना, तो इसलिए लिख लेता हूँ यहाँ पे मैं परतंत्र घटना है, तो ये कहलाता है परतंत्र घटना, इंग्लिश में बोलते हैं डिपेंडेंट इवेंट। चलिए तो फॉर्मूला बना देते हैं, परतंत्र घटनाओं की प्रायिकता का फॉर्मूला एक बना देते हैं कि परतंत्र घटनाओं की प्रायिकता किस प्रकार से निकाली जाती है। तो यदि ए पी है, एक मिनट पूरा सिस्टमेटिक लिखिए, यदि ए तथा बी दो परतंत्र घटनाएँ हैं अरे भाई माइक बंद कर लो बेटा, जिसका भी शोर आ रहा है है ना, वीडियो साथ में बन रहा है। यदि ए तथा बी दो घ, दो परतंत्र घटनाएँ हैं तो अगर भाई ए और बी दो परतंत्र घटनाएँ हैं, मतलब ए के घटित होने पर बी निर्भर करेगा और बी के घटित होने पर ए निर्भर करेगा, तो इस समय यदि ए घटित हो जाता है तो बी के घटित होने की प्रायिकता क्या होगी? ये बी अपॉन ए का वर्ड क्या है, इसको अच्छे से समझ लो। ए के घटित हो जाने पर बी के घटित होने की प्रायिकता, ओके, ए के घटित हो जाने पर बी के घटित होने की प्रायिकता क्या होगी? देखिए तो पी क्या लिखूँगा मैं इसको, ए बी, तो नीचे क्या चलेगा, नीचे चलेगा भाई साहब पी ए और ऊपर चलेगा P A intersection B. Okay, तो इस तरीके से ये फॉर्मूला बन जाएगा। तो ये फॉर्मूला बन गया अपने पास में P B upon A equal to P A intersection B upon P A, ठीक ना, P intersection B upon P A. ये बन गई किसकी प्रायिकता, पी ए के घटित होने पर बी के घटित होने की क्या प्रायिकता होगी। ध्यान से देखिए, ए नीचे है तो ए नीचे आएगा और ऊपर P B inter A intersection B ही ऊपर आएगा। चलिए अगला केस बनाते हैं, इसका उल्टा केस देखिए। अगर अभी तो ए घटित हो रहा था पहले, अगर बी घटित हो जाए तो क्या होगा, अगर बी घटित हो गया तो क्या होगा, तो बी के घटित होने के ऊपर ए के घटित होने के केसेस क्या होंगे, तो नीचे भाई साहब पी बी को रख दो और ऊपर क्या रख दो, P A intersection B, P A intersection B. तो दो फॉर्मूले बन गए हैं, यहाँ से दो फॉर्मूले नोट कर लीजिए, बड़े प्यारे फॉर्मूले हैं, है ना। ये उसको बोलते हैं डिपेंडेंट घटनाएँ, परतंत्र घटनाएँ, और ये फॉर्मूले परतंत्र घटनाओं के लिए ही लगेंगे। चलिए अब इनसे दोनों से एक जबरदस्त फॉर्मूले और हम निकालते हैं। देखिए, हाँ, डिपेंडेंट घटनाओं के एक के बाद दूसरे घटना होने की प्रायिकता, जो मैंने अभी कटवा दिया था ना, मैंने कहा दो गेंद निकलवा रहा था तो फिर मैंने उसको हटवा दिया था, है ना, तो मैंने अलग अलग करवाया था, वो थोड़ा सा इसलिए क्योंकि कंसेप्ट गलत हो जाते इसलिए मैंने उसको अलग अलग तरीके से करवाया। चलिए देखते हैं। यस, तो देखिए P B upon A equal to P intersection B upon कितना पी ए हो गया है। तो यहाँ से मैं क्या कह रहा हूँ, देखिए एक और फॉर्मूला बनाइए जबरदस्त था। क्या फॉर्मूला है, देखिए P A intersection B, okay, आपने इसको रोक लिया तो ध्यान से देखो ये क्या हो जाएगा, पी बी अपॉन ए तो बैठा ही हुआ है, मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, पी ए हो जाएगा। ओके, अब इसको यदि आप ऐसे लिखो तो मन को शांति मिलेगी। कैसे, पहले आप लिख दो पी ए और मल्टीप्लाई बाई पी ए के ऊपर होने के ऊपर बी के होने की घटना। तो भाई ये बहुत अच्छा फॉर्मूला है, बहुत काम का फॉर्मूला है, इसको जरूर नोट कर लो कि P A intersection B, है ना? पी ए इंटरसेक्शन बी मतलब ज्वाइंट इवेंट ए और बी के होने की प्रायिकता कब? जब ए और बी एक दूसरे पर निर्भर कर रहे हों। तो अगर पी ए पहले घटित हो गई है तो दूसरी जो होगी वो क्या होगा? ए के ऊपर जो होगी बी घटित होगी। ओके, ए के ऊपर क्या होगी? बी घटित होगी। चलिए, तो ये मैंने क्यों बताया, जैसे अभी मैंने क्वेश्चन कराया था कि अगर दो बॉल आप निकाल रहे हो R one intersection R two, अगर दो बॉल आप निकाल रहे हो, एक के बाद एक आप दो बॉल निकाल रहे हो, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पर भी तो मैंने दो बॉल निकाली थी, तो वहाँ पर अगर आप दूसरी बॉल निकालते, लगातार दो बॉल निकालते, तो प्रायिकता क्या बनती? पहले आप आर वन खींचते, मल्टीप्लाई बाई आर वन के ऊपर कितनी खींचते? Are to. जी हाँ, तो ये प्रायिकता बनती। तो यदि उस क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा? पहले आर वन, आर वन मतलब रेड बॉल, तो रेड बॉल किस तरीके से खींचेगी? Three C one out of seven C one, ये रहेगा। इसके बाद R two by R one, मतलब आर वन पहली लाल बॉल खींची जा चुकी है, तो उसके ऊपर दूसरी लाल बॉल खींचने की प्रायिकता बताओ। तो दूसरी लाल बॉल खींचने की प्रायिकता, भाई टोटल लाल बॉल कितनी बनी है? दो, तो टू सी वन अपॉन में कितना आ जाएगा? अपॉन में सिक्स सी वन, ये है भाई साहब। ओके, तो ये प्रोबेबिलिटी किसकी होगी? दोनों गेंदों के लाल होने की या दोनों लाल बॉल खींचने की प्रायिकता यहाँ पे बनेगी। और आपको देखने को मिल रहा है इसमें प्रतिबंधी प्रायिकता का जबरदस्त चमत्कार आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके, तो इस फॉर्मूले को बिल्कुल भाई बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, जिंदगी भर ये काम में आएगा, इसको नोट करके रख लो। P A intersection B equal to, ऐसा वाला याद रखना, P A intersection B equal to, पहले ए को घटित करा दो, फिर ए के ऊपर किसको घटित करा दो? बी को घटित करा दो, ठीक है। ये तो हो गई एक बात। चलिए अब दूसरी बात के ऊपर चलते हैं। ये दूसरी बात यहाँ से देख लो भाई साहब। तो यदि यहाँ से आप इसको रोक लेते हो, किसको रोक लेते हो? ए इंटरसेक्शन बी को। यदि यहाँ से आप ए इंटरसेक्शन बी को रोक लेते हो तो P A intersection B, A intersection B equal to भाई पी बी को ऊपर जान दो, तो पहले कौन घटित हो जाएगा? पी बी, और मल्टीप्लाई बाई पी बी के ऊपर क्या हो जाएगा? ए घटित हो जाएगा। ओके, तो दोनों फॉर्मूले हैं, कंफ्यूज मत होना, दोनों फॉर्मूले आपके डिपेंड करते हैं चॉइस पे कि आप ए का इस्तेमाल कर रहे हो कि बी का इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है ना, ए का इस्तेमाल कर रहे हो या बी का इस्तेमाल कर रहे हो। तो एक बार फिर से मैं दोनों फॉर्मूलों को स्वतंत्र रूप से लिख देता हूँ कि दोनों फॉर्मूले स्वतंत्र रूप से क्या हैं। आइए देखते हैं दोनों फॉर्मूले स्वतंत्र रूप से क्या बनेंगे। तो पहला फॉर्मूला बनेगा आपके पास में probability of A intersection B equal to A का घटित होना, और ए घटित हो चुका है तो ए नीचे आ जाएगा और उसके ऊपर कौन घटित होगा? बी घटित होगा। अरे भाई साहब रुक जाओ भाई साहब, गलती हो गई। पी ए घटित हो चुका है, है ना, और फिर ये तो मैंने कुछ और बता दिया, कहाँ चला गया दिमाग मेरा भाई। <clears throat> चलिए थोड़ा सा दिमाग इधर उधर हुआ कि पेन गलत चल जाती है। चलिए देखिए क्या होगा, P A intersection B equal to, अगर पहले आपका ए घटित हो रहा है तो ए के ऊपर फिर ए इंटरसेक्शन बी होगा, तो एक फॉर्मूला ये बना लीजिए, और दूसरा फॉर्मूला इसी को क्या करेगा, अगर आपके पास बी घटित हो रहा है, है ना, तो बी घटित हो जाएगा अगर, तो अरे यार क्या कर रहा है, एक मिनट एक मिनट, समझ नहीं, मैं गलत लिख ही रहा हूँ यार, पता नहीं क्या हो गया मेरे को, ठीक है ना।
सर समझ नहीं आ सर पहले सही लिखे थे।
नहीं नहीं पहले मैंने चलो अब क्या सही लिखा था, पहले देखो पी ए था इंटू, हाँ, और प्रोबेबिलिटी जो है ए के ऊपर बी का होना, अब बिल्कुल सही लिखा है शायद मैंने, है ना। हाँ अब देखिए अगर दूसरा है केस, बी को घटित करा दो तो प्रोबेबिलिटी बी के ऊपर ए का होना। तो मैंने क्या बताया, देखिए मैंने बताया आपको कि पी ए इंटरसेक्शन बी जो होता है that is equal to P A, पहले ए घटित हो गई है और फिर ए के ऊपर बी घटित होगी, या बी घटित हो चुकी है तो बी के ऊपर ए घटित होगी। ओके, तो ऐसे सवाल कहाँ पर लगेंगे बच्चों? अगर ऐसे सवाल लगेंगे विदाउट रिप्लेसमेंट में, विदाउट रिप्लेसमेंट मतलब बगैर प्रतिस्थापन वाले सवाल जितने भी होंगे, बगैर प्रतिस्थापन वाले सवाल सबके सब इससे ही होंगे। जैसे कैसे कह रहा है कि पहली बॉल रेड वन है, दूसरी भी बॉल रेड टू है, बताओ भाई, और वापस नहीं डाली गई है। ओके, तो प्रतिबंधी प्रायिकता का केस लगेगा। कहेगा भैया पहला इक्का खींचा गया, फिर दूसरा इक्का खींचा गया, बताइए, तो पहले इक्के और दूसरे इक्के के केस आपको बताने हैं, तो इस तरीके से सॉल्व होगा। बोलिए क्लियर है?
यस यस
यस, तो ये हो गई अपने पास में प्रतिबंधी प्रायिकता वाला केस हो चुका है। अब देखिए इसमें इंडिपेंडेंट का केस देखते हैं। अब आप देखते हैं इंडिपेंडेंट का केस, इसी से बताते हैं, मतलब कौन सी स्वतंत्र घटना, इसी में अपन स्वतंत्र घटना को डेवलप कर देते हैं। तो बच्चों अभी आपने क्या देखा, अभी आपने देखा है कि अगर बी घटित हो चुका है, भाई भाई बी, चलो बी घटित हो चुका है, बी के घटित होने के ऊपर ए के घटित होने के केसेस निकालने हैं। तो क्या पढ़ा, बी के घटित होने के ऊपर ए के घटित होने के केसेस। क्या देखे हम लोगों ने, बी के घटित होने के ऊपर ए के घटित होने के cases, that is equal to probability B, और इधर पे कितना आ जाता था, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है ना, प्रोबेबिलिटी बी और प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी। अब देखिए यदि यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ P A intersection B equal to P B into P A by B, ठीक है ना। ये तो आपने सीख लिया कि ए और बी के होने की घटना प्रायिकता बराबर पी बी हो जाएगा, फिर उसके बाद बी के ऊपर कौन होगा, ए होगा, <clears throat> बी हो जाएगा और बी के ऊपर फिर कौन होगा, ए होगा, ठीक है। अब देखिए हम अब हम स्वतंत्र घटनाओं की बात कर रहे हैं कि स्वतंत्र घटनाएँ यदि होंगी तो देखिए अभी अभी मैंने आपको बताया था कि अगर स्वतंत्र घटनाएँ होती हैं तो क्या होता है भाई। तो स्वतंत्र घटना के लिए आपको पता है कि P अगर मैं निकालता हूँ B के ऊपर A के होने की प्रायिकता, तो भाई स्वतंत्र घटना में B और A एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं, तो B होए और B के ऊपर A होए कोई मतलब नहीं होता B से, आंसर क्या आएगा? A होगा, ठीक है ना। जैसे मैं कहूँ एग्जाम्पल के लिए कि प्रायिकता आपको निकालनी है, है ना, प्रायिकता आपको निकालनी है कि आपका बर्थडे हो, आपका जन्म दिवस हो और भारत की जीत हो, ओके, भारत की जीत हो। तो यदि मैं बोलूँगा भाई इन दोनों का ए, कोई मतलब है क्या? नहीं, बिल्कुल ऐसा कोई मतलब नहीं कि आपके जन्म दिवस से भारत की जीत का। तो आपके बर्थडे के ऊपर भारत की जीत की प्रायिकता क्या होगी? भारत की जीत की प्रायिकता वही होगी जो उसकी खुद की जीत की प्रायिकता होगी, मतलब कोई मतलब नहीं है इसमें। तो आंसर क्या आएगा? पी भारत की जीत, भारत की जीत, क्योंकि इसमें कोई मतलब नहीं है। तो इस तरीके से पी ए अपॉन बी, इस तरीके से पी ए अपॉन बी कितना आ जाएगा? पी ए आ जाएगा, है ना, क्योंकि उसको कोई मतलब नहीं है कि बी हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये तो पी ए आ जाएगा। तो देखिए फॉर्मूला क्या बनेगा, जबरदस्त तरीके से यहाँ पे फॉर्मूला बनने वाला है कि P A intersection B equal to हो जाएगा कितना? पी बी इंटू कितना हो गया? पी ए, पी ए। तो ये बन गई हमारी प्रायिकता compound event A intersection B की। ओके, तो नोट कर लीजिए इसको, P A intersection B equal to P B into P A. तो बहुत सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, आपको कुछ समझ में आया हो या ना आया हो तो क्या बनेगा formula? P A intersection B, A और बी के घटित होने की प्रायिकता बराबर ए के घटित होने की प्रायिकता मल्टीप्लाई बाई बी के घटित होने की प्रायिकता। कब है भाई साहब ये? जब है स्वतंत्र घटना। ओके, कब है? स्वतंत्र घटना। तो स्वतंत्र घटना के लिए आपका ये वाला रूल लगेगा। अगर दो घटनाएं स्वतंत्र हैं तो P A intersection B equal to P A into P B, ठीक है, डन। अब एक चीज और लिख लीजिए, एक चीज और लिख लीजिए, P A bar intersection B bar. Okay, तो इसका भी रूल लिख लो, P A bar into P B bar, P A bar into P B bar, ठीक है ना। और रूल लिख लो भाई साहब, बहुत इंपॉर्टेंट है, P A intersection B bar, P A intersection B bar that is equal to P A into P B bar, P A into P B bar. और लास्ट रूल क्या है? P A bar intersection B, तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा P A bar into P B. तो वैसे आपके काम में ये आने वाला है, परंतु आपके सारे एग्जाम्स के लिए मैंने इसको बता दिया है, बट आपके एग्जाम में ये आएगा स्वतंत्र घटनाओं का। आइए नोट कर लीजिए इसको, फिर इसके बाद अपन क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना। तो आपने डिपेंडेंट इवेंट देख ली, आपने इंडिपेंडेंट इवेंट देख ली, स्वतंत्र देख ली, परतंत्र देख ली। एक बार फिर से फॉर्मूले की बात कर लेता हूं। यदि परतंत्र की बात करोगे तो परतंत्र के केस में जो फॉर्मूला बनेगा पी ए इंटरसेक्शन बी का, क्या बनेगा? ए को हो जान दो और ए के ऊपर किसको घटित कराओ? बी को घटित कराओ। बहुत शानदार। और दूसरा फॉर्मूला ये किसके लिए था? परतंत्र के लिए था, याद रखना, परतंत्र घटनाओं के लिए था। और स्वतंत्र के लिए क्या फॉर्मूला लगेगा? P A intersection B equal to स्वतंत्र के लिए पी ए होगी इंटू फिर क्या होगी? पी बी होगी, या कह लो पी बी होगी इंटू क्या होगी? पी ए होगी, किसी से कोई मतलब यहाँ पर नहीं है। चलिए डन, बोलिए क्लियर हो गया एकदम?
Yes sir.
Okay <clears throat> तो आइए इसी बात पर फिर क्वेश्चन हो जाते हैं। क्वेश्चन में देखिए ये कह रहा है कि आपके पास में कह रहा है पी बी इक्वल टू इतना दिया हुआ है, पी बी इक्वल टू कितना दिया है 0.5 पर P A intersection B equal to कितना दिया है 0.5। तो आपको कह रहा है पी ए अपॉन बी। तो अभी अभी मैंने पढ़ाया है भाई साहब, ये देखिए ए इंटरसेक्शन बी मतलब कॉमन है कुछ ना कुछ ए और बी में, तो आपको पी ए अपॉन बी की बात कही गई है। कुछ स्वतंत्र परतंत्र होने का कुछ बोला नहीं है, मतलब परतंत्र ही लिया जाएगा। तो क्या चलेगा फॉर्मूले में? पी बी चलेगा और ऊपर कितना चलेगा? ऊपर चलेगा अपने पास में, ऊपर अपने पास में चलेगा पी ए इंटरसेक्शन बी, है ना। तो P A intersection B value रख दीजिए, कोई दिक्कत मेरे ख्याल से नहीं होगी। आंसर कितना आ रहा है? Zero point five. Done.
Yes sir.
चलिए हाँ भाई मुकुल क्लास में तो हो?
Yes sir.
हाँ भाई चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किसी लीप वर्ष को यादृच्छिक चुना जाए तो इसमें तिरपन रविवार होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन तो काफी बार आप दसवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हो। लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तीन सौ छाछठ दिन होते हैं। तो तीन सौ छाछठ में भाई सात का भाग दे दो, तीन सौ छाछठ में सात का भाग दे दिया क्योंकि जितने हफ्ते होंगे उतने रविवार होंगे। तो सात का भाग देने से क्या आ जाएगा यहाँ पे बावन, तो बावन हफ्ते यानी बावन रविवार, और सात का भाग देने पर यहाँ पर क्या आएगा, शेष कितना आता है? दो आता है। ओके, तो दो दिन आपके पास शेष बच जाते हैं, दो दिन आपके पास शेष बच जाते हैं। और वो बचे हुए दो दिन क्या हो सकते हैं? देखिए वो बचे हुए दो दिन क्या हो सकते हैं? वो हो सकते हैं रविवार सोमवार, सोमवार मंगलवार, मंगलवार बुधवार, बुधवार गुरुवार, गुरुवार शुक्रवार, शुक्रवार शनिवार और शनिवार रविवार। तो देखिए यहाँ पर दो बार रविवार रिपीट हो रहा है, मतलब रविवार या तो पेयर बना सकता है सोम के साथ या रविवार पेयर बना सकता है शनि के साथ, क्योंकि जो प्रोबेबिलिटी चलती है वो चॉइस पे चलती है। तो आपके पास यहाँ पर रविवार आने की चॉइस कितनी है? दो, और टोटल चॉइस काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, तो इसकी प्रायिकता कितनी होगी? दो बटे सात। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा? दो बटे सात। ये देख लीजिए आंसर लिखा हुआ है दो बटे सात। चलिए अगला केस है, अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा घोड़े ए के किसी दौड़ में जीतने की प्रायिकता एक बटे चार है भाई साहब। तो चलो भाई साहब, जीतने की प्रायिकता घोड़े ए की कितनी है? एक बटे चार। घोड़े बी के उसी दौड़ में जीतने की प्रायिकता एक बटे आठ है। ओके, एक बटे आठ है। तो इनमें से किसी एक के जीतने की प्रायिकता क्या होगी भाई साहब? किसी एक के जीतने की प्रायिकता क्या होगी?
ओके, इनमें से किसी एक के कोई एक जीते, है ना, कोई एक जीत जाए। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर किसी एक नहीं होना चाहिए, यहाँ पर कम से कम एक होना चाहिए। मैं गलत बोलूँगा इस क्वेश्चन को, यहाँ पर किसी एक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी एक बोल रहा है तो ये क्वेश्चन फिर दूसरे तरीके से हल होगा कि कोई एक जीते, कोई एक जीते में मतलब एक ए जीतेगा और बी हारेगा। तो ये क्वेश्चन है, यहाँ पर सही कर लो इस तरीके से जिसने इसने सोल्यूशन किया है। तो ये क्या है, तो ये भाई साहब अपने पास जो है किसी एक के जीतने की प्रायिकता बतानी गई है, नहीं ये कम से कम एक के जीतने की प्रायिकता है। ये क्या है, कम से कम एक, ओके, कम से कम जीतने की प्रायिकता आपको बतानी है यहाँ पर। क्योंकि देख लो अगर आपको बोला गया एक बटे चार एक बटे आठ, चलो क्वेश्चन को मैं समझा देता हूं। अगर ये बोला होता किसी एक के, चलो देख लो <clears throat> कौन सा नंबर क्वेश्चन है भाई साहब, क्वेश्चन नंबर है पाँच, क्वेश्चन नंबर है पाँच, ठीक है ना। घोड़े की बात कही जा रही है तो एक बटे चार एक बटे पाँच प्रायिकता है ना, एक बटे चार और एक बटे आठ, ठीक है। देखिए घोड़े एक ही प्रायिकता जीतने की कितनी है, एक बटे चार, ठीक है, एक बटे चार है प्रायिकता। और घोड़े बी के जीतने की प्रायिकता कितनी है, एक बटे आठ। अब आप ध्यान से देखो तो घोड़े ए के ना जीतने की प्रायिकता कितनी होगी, एक माइनस एक बटे चार यानी कि तीन बटे चार। और घोड़े बी के ना जीतने की प्रायिकता क्या होगी, घोड़े बी के ना जीतने की प्रायिकता क्या होगी, घोड़े बी के ना जीतने की प्रायिकता क्या होगी, एक माइनस एक बटे आठ, बोले तो सात बटे आठ। अब क्वेश्चन ने कहा है कोई एक घोड़ा जीते, हाँ भाई साहब, तो प्रोबेबिलिटी क्या निकालने की, कोई एक घोड़ा। देखो प्रोबेबिलिटी का जो क्वेश्चन होता है ना भाई साहब, उसको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है। दो चैप्टर के क्वेश्चन में बहुत मन लगा के पढ़ना पड़ता है, एक क्रमचय संचय और एक प्रोबेबिलिटी, नहीं तो अर्थ का अनर्थ होते देर नहीं लगता इसमें। तो कोई एक घोड़ा, अरे भैया कोई एक घोड़ा जीतेगा तो क्या तरीके होंगे, कोई एक घोड़ा जीतेगा उसके क्या तरीके होंगे, या तो ए जीते और बी हारे, सॉरी ए जीते तो मतलब ए रहेगा, ओके, प्रोबेबिलिटी ऑफ क्या चलेगा भाई साहब, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जीते, ओके, और बी हारे, और बी हारे, या, या मतलब प्लस, क्योंकि मैथ्स में या, या का मतलब प्लस होता है और और का मतलब क्या होता है, और का मतलब होता है गुणा, हाँ याद रखना। या प्रोबेबिलिटी ए हारे और बी जीते, और बी जीते, दो केसेस हो सकते हैं भाई साहब, दो केसेस हो सकते हैं। देखो ए का हारना और जीतना डिपेंडेंट इवेंट, डिपेंडेंट नहीं है, इंडिपेंडेंट है, क्योंकि दोनों घोड़े हैं, दोनों अपनी अपनी रफ्तार से दौड़ रहे हैं, इनको कोई मतलब नहीं है। ऐसा नहीं कहा गया है कि एक वाला जीत जाएगा तो दूसरे को जीतने नहीं देगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों तो अपनी अपनी रफ्तार से चल रहे हैं, है ना? प्रभावित नहीं करेंगे। दोनों घोड़े अलग अलग हैं भाई। जैसे तुम एग्ज़ाम देते हो, तुम एग्ज़ाम देते हो, तुम्हारा दोस्त ए है और तुम्हारा दोस्त बी है तो तुम्हारा रिज़ल्ट दोनों का क्या इंडिपेंडेंट है ना? ये थोड़ी ना कि ये ज़्यादा लिख लेगा तो तुम कम लिख पाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसलिए घोड़ों का दौड़ना भी यहाँ पर क्या है, इंडिपेंडेंट इवेंट है। तो ये थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा कि डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है। तो चलिए देखिए, ए जीते बी हारे, तो ए का जीतना पी ए और बी का हारना P B bar plus A का हारना पी ए बार और बी का जीतना कितना पी बी। चलो भैया वैल्यू रख दो, क्या क्या है वैल्यू। तो ए का जीतना एक बटे चार और बी का हारना सात बटे आठ प्लस ए का हारना एक बटे एक माइनस एक बटे चार, अभी निकाला था ना ऊपर, कितना निकाला था ये देखो, ये निकाला था तीन बटे चार, है ना। तो ए का हारना तीन बटे चार और बी का जीतना कितना था एक बटे आठ। चलो चार आठ बत्तीस, तो नीचे बत्तीस ऊपर सात, सात बटे बत्तीस और नीचे कितना आ जाएगा तीन एकम तीन और यहाँ बत्तीस, तो आंसर कितना आ गया दस बटे बत्तीस, काट दो दो से दो पंचे दस और दो सोलह। तो मतलब दोनों घोड़ों के से कोई एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता क्या होगी, पाँच बटे सोलह होगी। ओके, किसी एक घोड़े के जीतने की प्रायिकता क्या होगी, पाँच बटे सोलह। तो भाई साहब इनका आंसर देख लें, इनका आंसर तीन बटे आठ आ रहा जो कि गलत है, है ना। इन्होंने क्या निकाला है, इन्होंने निकाला है किसी के भी जीतने की प्रायिकता। ये कम से कम भी मत कहो, इसको कह दो किसी के भी जीतने की प्रायिकता, मतलब या तो ए जीत जाए या बी जीत जाए, और भाई दोनों तो जीत नहीं सकते हैं क्योंकि रेस है, तो रेस में दोनों वाले पॉइंट देखो हटा दो, ओके, क्योंकि ड्रॉ वाली सिचुएशन अपन को नहीं रखनी यहाँ पे। तो ए इंटरसेक्शन बी बराबर कितना हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पर क्वेश्चन को सही कर लो, किसी के भी जीतने की प्रायिकता। ओके, क्वेश्चन को आप लोग अपनी कॉपी में बुकलेट में सही कर लीजिए। ये जो क्वेश्चन का सोल्यूशन दिया है, ये क्वेश्चन का सोल्यूशन दिया है क्या मान करके, किसी के भी, चाहे ए जीत जाए चाहे बी जीत जाए, है ना, चाहे ए जीत जाए चाहे बी जीत जाए, बट याद रखिएगा ए इंटरसेक्शन बी को आपको जीरो रखना पड़ेगा क्योंकि दोनों के जीतने के केस नहीं हो सकते इस क्वेश्चन में। चलिए बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवा क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर छठवा है, बावन ताश की गड्डी में से यदृच्छा एक पत्ता खींचने पर उसके हुक्म, उसके हुक्म का पत्ता होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। लो भाई साहब बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। उसके बादशाह या हुक्म, बादशाह या हुक्म, तो इसके लिए आपको ताश का खिलाड़ी होना तो नहीं चाहिए, मगर ताश का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है ना। तो हुक्म के और ताश के, ताश का पत्ता क्या क्या बोला भाई साहब, बादशाह या हुक्म। बादशाह को किंग बोलते हैं, हुक्म को क्या बोलते हैं, हुक्म को जैक बोलते हैं। चलो भाई साहब तो मैं कर देता हूं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः, प्रोबेबिलिटी बादशाह, बादशाह को बेटा किंग बोलते हैं, और किंग निकल जाए और क्या निकल जाए, जैक निकल जाए, किंग यूनियन जैक, ठीक ना। हुक्म, हुक्म, सॉरी हुक्म को जैक नहीं बोलते हैं, गुलाम को जैक बोलते हैं, है ना। हुक्म को बोलते हैं क्लब का पत्ता, क्लब यानी कि चिड़ी और स्पेड यानी हुक्म।
ओके, स्पेड। चलो पहले समझ लो कि ये क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना। तुमने ताश देखी होंगी, ताश में चार प्रकार के पत्ते हुआ करते हैं, ताश में चार सूट हुआ करते हैं, तेरह तेरह के। ये तेरह पत्ते होते हैं, ये ये तेरह पत्ते होते हैं, ये तेरह पत्ते ये हो गए, तेरह पत्ते ये हो गए, ठीक है। अब मैं आपको अलग अलग नाम बता देता हूँ इनके, हिंदी में तो इनके नाम सही होते हैं। सबसे पहले आपने देखा होगा ये लाल कलर का पत्ता हुआ करता है, बड़ा प्यारा सा। ये देखो इस तरीके का पत्ता आपको दिखा करता है, यहाँ पे ऊपर बनी रहती है और नीचे कुछ इस टाइप का बना रहता है। बेटा इसको बोलते हैं डायमंड। क्या बोलते हैं इसको? डायमंड। ओके, हिंदी में इसको ईंट बोलते हैं, इसको ईंट बोलते हैं। तो ईंट के कितने पत्ते होते हैं? तेरह पत्ते होते हैं। फिर इसके बाद देखिए दो पत्ते हुआ करते हैं, यहाँ पर ऐसा एक लाल पान का पत्ता हुआ करता है, बड़ा सुंदर सा दिखता है, ये दिल का पत्ता कहलाता है, इसको लाल पान भी बोलते हैं या इसको दिल भी बोला करते हैं, ठीक है ना। ये देखो इस तरीके से, तो दो यहाँ पे दिल बने रहते हैं, ऊपर भी दिल और नीचे भी दिल, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके के दो दिल बने रहते हैं, ये तेरह पत्ते इसके भी होते हैं। चलिए तेरह पत्ते ही हो गए। अब इसके बाद में कौन से हैं? इसके बाद दो काले, भाई ये तो लाल हो गए, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं लाल पान, इसको लाल पान, इसको इंग्लिश में हार्ट बोलते हैं, हिंदी में इसको दिल का पत्ता भी बोल सकते हैं, कुछ लोग लाल पान भी बोलते हैं। तो तेरह पत्ते ही हो गए। ओके, अब काले पत्ते की बात कर लीजिए। काले पत्ते कितने देखिए, काले पत्ते भी तेरह तेरह के दो पेयर में होते हैं, ये भी तेरह और ये भी तेरह, ठीक है। तो काले पत्ते में बेटा एक हुआ करता है जो काला पान हुआ करता है, इसको बोलते हैं बेटा जी हुकुम। ये जो पत्ता होता है इसको बोलते हैं हुकुम। और यहाँ भी नीचे भी इस तरीके से, ड्राइंग तो मेरी बड़ी ख़राब है भाई, मगर फिर भी चलो काम चला लेना। ये देखो उल्टा बनाया तो कुछ और, ये तो गधा बन गई भाई, चलो कोई नहीं। अब देखिए इसके बाद क्या बनती है, चिड़ी बनती है। ये देखिए चिड़ी हो गई है, ये नीचे ऊपर से दो तरीके से ये चिड़ी बन गई, ये ठीक बनी है। चलिए ये बन गई अपने पास चिड़ी, तो इसके भी तेरह पत्ते और इसके भी तेरह पत्ते, टोटल कितने पत्ते हो चुके हैं? बावन पत्ते। इसको क्या बोलते हैं अपन? हुकुम। हुकुम के कितने पत्ते हो गए? तेरह पत्ते। और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं अपन चिड़ी। ओके, चिड़ी के हो गए कितने? तेरह पत्ते। अब देखो भाई साहब, सबके पास में कितने कौन कौन से पत्ते हुआ करते हैं ये समझ लो। तो भाई साहब इसके पास में होते हैं एक इक्का, सबके पास में एक इक्का होता है। ओके, एक इक्का हुआ करता है, तो एक इक्का सबके पास में होता है। <clears throat> ओके, इक्के कितने होते हैं? वन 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 वन। इक्के कितने होते हैं? वन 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 वन। तो यहाँ वन वन मैंने लिख दिया है। किंग भी कितने होते हैं? वन। इसके पास भी किंग कितने होते हैं? राजा भी एक होता है, इक्का यानी इक्का, एस बोलते हैं इंग्लिश में। किंग हो गया वन। रानी भी कितनी होती है? सब राजा एक है, एक एक रानी हो गई। गुलाम कितने होते हैं? एक एक गुलाम होते हैं, गुलाम के ऊपर जे लिखा रहता है। ओके, और इसके बाद आपके नंबर वाले पत्ते होते हैं। देखो चार पत्ते ही हो गए, तो नौ और चार तेरह। तो नंबर के पत्ते कहाँ से शुरू होते हैं? दो से शुरू होते हैं, दुक्की से लेके दहले तक। टोटल कितने पत्ते हो गए? नौ। ये भी दुक्की से लेके दहले तक टोटल पत्ते कितने हो गए? नौ।
ओके, अगला देखो भाई साहब, इसमें क्या आता है? इसमें भी आता है, इक्के कितने हो गए? इक्के हो गए एक, इसमें भी इक्का होता है एक, ओके, इसमें भी किंग होता है एक, किंग होता है एक, क्वीन होती है एक, क्वीन होती है एक, जैक होता है, जैक यानी गुलाम बोलते हैं इसको हिंदी में, गुलाम भी होता है एक, और दो से लेके दस तक कितने पत्ते हो गए? नौ, दो से लेके दस तक कितने पत्ते हो गए? नौ। अब ध्यान से देखो टोटल कितने पत्ते, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तो सब में तेरह तेरह पत्ते हो चुके हैं। ताश की व्यवस्था आपको समझ में आ गई। अब आपको निकालना क्या है? King union spade. तो प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है किंग यानी कि राजा। हाँ तो किंग का मतलब क्या होता है? राजा। और राजा का यूनियन किसके साथ करना है आपको? स्पेड के साथ करना है, ठीक है ना। राजा का यूनियन करना है तो प्रोबेबिलिटी राजा यूनियन स्पेड, स्पेड मतलब कि क्या बोलते हैं स्पेड को? अभी मैंने बताया था स्पेड को क्या बोलते हैं, हुकुम। ओके, तो भाई साहब प्रोबेबिलिटी राजा यूनियन हुकुम, तो क्या बनेगा? सबसे पहले यूनियन है तो यूनियन को देखते ही मन में लड्डू फूटा, यूनियन वाला फॉर्मूला, राजा प्लस प्रोबेबिलिटी हुकुम और माइनस प्रोबेबिलिटी राजा इंटरसेक्शन हुकुम, प्रोबेबिलिटी राजा इंटरसेक्शन हुकुम। तो भाई टोटल राजा के कितने पत्ते होते हैं? राजा के टोटल कितने पत्ते होते हैं? राजा के होते हैं चार पत्ते, आउट ऑफ कितने? 52, चार पत्ते होते हैं बावन में से। हुकुम के कितने पत्ते होते हैं? हुकुम के होते हैं तेरह पत्ते, आपने देख लिए ना हुकुम, ये देखो भाई साहब हुकुम के टोटल कितने पत्ते होते हैं? तेरह पत्ते होते हैं। तो हुकुम के तेरह पत्ते आउट ऑफ कितने? 52। अब उसमें से माइनस करना है वो पत्ते जो हुकुम के भी हैं और राजा भी हैं। तो हुकुम का राजा तो एक ही होता है और उसको ऑलरेडी हम ले चुके हैं तो उसको माइनस भी करना पड़ेगा। ये देखो, ये है हुकुम का राजा, कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पे किंग रहेगा, यहाँ पे भी किंग रहेगा, और किसका रहेगा? हुकुम का, मतलब काले पान का राजा। तो काले पान का राजा केवल एक ही होगा। ओके, काले पान का राजा केवल एक ही होगा, तो वन अपॉन फिफ्टी टू। तो देखिए मैं क्या बोल रहा था कि हुकुम के पत्ते टोटल कितने हैं? तेरह बटे बावन। अब हुकुम का राजा कितना होता है? एक, तो एक बटे बावन। चलो भाई आंसर आ गया, देखो तो फिफ्टी टू एलसीएम आ गया, ऊपर है चार, इधर है तेरह और इधर है माइनस का एक, तो तेरह एक, तेरह चार कितना हो गया? सत्रह। सत्रह में से गया गया कितना? सोलह, तो सोलह बटे बावन। चलो काटा कूटी कर दो, चार से चार बार जाएगा और चार से कितने बार आएगा? तेरह बार। तो मेरे ख्याल से प्रायिकता कितनी होनी चाहिए? चार बटे तेरह। चलो देखा जाए आंसर में, अरे भाई बिल्कुल सही है, तो बिल्कुल सही है यहाँ पर आंसर चार बटे तेरह। बढ़िया क्वेश्चन। तो इस तरीके से क्वेश्चन को बड़े आराम से पढ़ो और क्वेश्चन को आराम से पढ़ोगे तो प्रायिकता लगाने में मेरे ख्याल से मेरे को तो बहुत मज़ा आ रहा है, तुम लोग को भी बड़ा मज़ा आएगा। मतलब दो घंटे बैठ लो तो पूरा चैप्टर निपटा दोगे, ठीक है ना।
यस, ये देखो जैसे ये क्वेश्चन है। <clears throat> ये क्वेश्चन है कि ए प्रकरणों में 75 परसेंट सत्य बोलता है और बी अस्सी परसेंट सत्य बोलता है तो दोनों ही एक ही प्रकरण पर विरोधाभास हैं, इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो मतलब भाई विरोधाभास मतलब जब ए सत्य बोलेगा तो बी झूठ बोलेगा, और जब बी सत्य बोलेगा तो ए झूठ बोलेगा। ओके, तो प्रायिकता निकाल दीजिए, ए सत्य बोलेगा तो बी झूठ बोलेगा, बी सत्य बोलेगा तो ए झूठ बोलेगा। इस तरीके से अलग अलग आप प्रायिकता निकाल देंगे। ये देखो बना भी हुआ है, ए सत्य बोलता है, बी सत्य बोलता है, और ए सत्य बोलता है तो बी सत्य बोलता है। तो इस तरीके से अलग अलग प्रायिकता आप निकाल दीजिए, जोड़ दीजिए तो आंसर आ जाएगा। तो काफ़ी सारा होमवर्क आपको दे करके जा रहा हूँ, और इन क्वेश्चंस को करिए। अब इसके बाद हमारे पास क्या बन जाता है, बच जाता है, इसके बाद हमारे पास बचता है बेस थ्योरम। ओके, तो बेस थ्योरम मैं आपको अगली क्लास में कराऊंगा, तब तक आप इसको कंप्लीट करके रखिए। चलिए कल मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।